So everything is set फिर से, और आखिरी बार के लिए घर जा रहा हूँ। और ये होटल था, homestay था, हिमाद्री homestay, इसका कॉन्टैक्ट डिटेल मैं डाल दूँगा। और ये डेलो पार्क एकदम जस्ट नज़दीक में है, यहाँ पे बहुत सारे मोनेस्ट्री वगैरह हैं, तो अगर आप कभी घूमने आओ तो यहाँ पे चेक इन कर सकते हो। हर हर महादेव। सो यहाँ से पाँच सौ सत्तर किलोमीटर है। मैं चार बजे सुबह भी निकल सकता था, पर यहाँ चार बजे सुबह पहाड़ी एरिया है और यहाँ पे स्टीप स्लोपिंग बहुत ज़्यादा होता है, तो अभी आस्ते आस्ते करके चलाना है क्योंकि पूरा सामान लोड है गाड़ी पे। और अभी पूरा कोहरा से बंधा हुआ है, देख सकते हैं आप नज़ारा, कुछ ज़्यादा फॉग है। और यहाँ पे सुबह सुबह कुत्ता लोग बहुत परेशान करता है, किसी भी राइडर को, बाइकर को देखता है तो वो भौंकने लगता है। तो उस चीज़ का भी थोड़ा था कि अंकल लोग बता दिए थे कि सुबह सुबह ऐसे ऐसे केस होते हैं। और डेलो को, kalimpong को मैं अलविदा कह रहा हूँ अभी, और फिर कब आऊँगा कब नहीं, लेकिन काफ़ी सारी मेमोरीज़ मेरी जुड़ चुकी हैं यहाँ पे। और बहुत पीसफुली यहाँ पे दो दिन मैं स्पेंड किया, lamahatta, kalimpong, तीन चूल्हे। और ये रास्तों में गौतम बुद्ध की एक मोनेस्ट्री पड़ती है, बहुत अच्छी है। तो ऐसे छोटे छोटे मोनेस्ट्रीज़ वगैरह हैं रास्तों में, तो वो अब जब भी इस रास्तों से आओगे तो एंजॉय करते जाओगे। और अभी यहाँ से सिलीगुड़ी इकहत्तर किलोमीटर है और दो घंटा मुझे टाइम दिखा रहा है, पर यहाँ से उतरूँगा मैं बहुत स्लोली क्योंकि बहुत ऐसा स्लोपिंग है। और अभी गाड़ी वगैरह तो ज़्यादा चल नहीं रही है भाई, तो उसका एक फ़ायदा है बस, बाकी सब ठीक। देखो देखो कुत्ता लोग एकदम खड़ा है रास्ता पे, आगे बेटा कोई इधर उधर होगा तो भोंक दूंगा। ए, देखो देखो स्टार्ट।
मरना तेरे को डर नहीं लगता?
तो भाई इस पहाड़ों में ये जो बोले थे अंकल लोग, तो ये सच है, ये कुत्ता लोग सुबह सुबह आपको परेशान करते हैं कोई भी राइडर वाइडर को, तो थोड़ा देख के भाई।
And look at the beautiful city of Darjeeling and Kalimpong. वो Darjeeling सिटी है और काफ़ी खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा। पहाड़ों में ऐसे ऐसे बसे हुए ना, बहुत ही सुंदर देखने में लगते हैं। अभी आधे घंटे राइड करने के बाद मैं पहुंचा हूं सिर्फ पाँच किलोमीटर। और ये हाट बाज़ार है, kalimpong का हाट बाज़ार है, यहाँ पे है। ये बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा फेमस हाट बाज़ार है और काफ़ी कपड़े वगैरह यहाँ पे मिलते हैं। पर प्राइस थोड़ा ज़्यादा है यहाँ पे, हर चीज़ का प्राइस बहुत ज़्यादा है। जो कपड़े आपको चार सौ पाँच सौ मिलना चाहिए, यहाँ पे आपको हज़ार पंद्रह सौ का ऊपर ही है। तो टूरिस्ट समझ के शायद लूट रहे हैं। पर depends upon the bargaining skill, आप कितना बार्गेन कर सकते हो। और ये kalimpong का मार्केट है। तो ये मार्केट बहुत बड़ा मार्केट है और यहाँ पे आपको तरह तरह की चीज़ें मिल जाएगी, हर तरह की चीज़ें, और होलसेल मार्केट भी है। सो कभी अगर kalimpong में और शॉपिंग करने का मन हो तो यहाँ पे आ सकते हो, kalimpong मार्केट। एक बात बोलना चाहूँगा कि जब भी ऐसे रास्तों से ट्रैवल करो पहाड़ी एरिया में या फिर ऐसे जंगली एरिया में, तो अपने हेलमेट का वाइज़र लगा के रखो, क्योंकि बहुत सारे कीड़े मकोड़े उड़ते रहते हैं और आंखों में चल जाते हैं। अभी एक ऐसे इंसिडेंट हुआ था मेरे साथ कि कुछ आंखों में पड़ गया था, मेरा मेरा वाइज़र खुला हुआ था। तो ये एक्सपीरियंस शेयर किया मैं। अगर कुछ भी चार्ज रहा है हेलमेट में, कोई भी कीड़ा कुछ बड़ा सा उड़ के अगर हेलमेट के अंदर आ जाता है, वाइज़र खुला रहता है, तो वो थोड़ा आपको राइडिंग कर रहे हो, अगर स्पीड से राइड कर रहे हो ना, तो थोड़ा दिक्कत कर देगी। सो, मैं चपा था darjeeling की ओर से और darjeeling में darjeeling से और अभी kalimpong के रास्तों से। सो, ये पूरा एक सर्कल टाइप का है, उधर से उठना और इधर से उतरना। तो इस सर्कल में मैं सब कुछ देख लिया, darjeeling, lamahatta वगैरह सब कुछ। तो काफ़ी बेटर रोड्स है, देखो बहुत अच्छी सुबह सुबह के नज़ारे हैं। और अभी यहाँ पे हल्का ठंड है, बाद में क्या होगा, आज गर्मी तो बहुत ज़्यादा होने वाला है। Nearly about forty three kilometre forty three degree Celsius में देख रहा था। सो टेम्परेचर नीचे उतरने के बाद पता चलेगा, अभी तो यहाँ पे कूल है और काफ़ी शांत है यार, काफ़ी शांत है। मतलब यहाँ पे पहाड़ों में ना अलग शांति है, लोग शांति ढूंढने आते हैं यहाँ पे। और ये रहा पूरा darjeeling kalimpong सिटी। वो जहाँ तहाँ जहाँ से देखो वहाँ तक आपको पहाड़ दिखेंगे और पहाड़ों में छोटे छोटे घर दिखेंगे। और होता क्या है ना, रात को ये जब चमकते हैं ना तो जैसे लगता है कि तारे ज़मीन पे आके चुके हैं।
भाई कुत्तों लोग से ना बहुत परेशान हूँ, दो तीन जगह कुत्ता लोग बहुत परेशान किया है, दौड़ाने लगे हैं। अगर तुम दौड़ जाओगे ना तो कुत्ता लोग एकदम तुम्हारे पीछे पकड़ के काट लेगा या तुम्हें गिरा भी देगा। तो थोड़ा ऐसे रास्तों में बाइक से निकलो तो कम निकलो। देखो गैंग बना के बैठा हुआ है और मैं काला काला पूरा पहना हुआ हूँ तो लोग की नज़र मेरे पर आ जाती है। सो काफ़ी homestay अवेलेबल है, कहीं भी आपको बुकिंग कराने की ज़रूरत नहीं है। हज़ार रुपये में आपको खाना पीना, चार टाइम का लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर, आपको सब कुछ अवेलेबल हो जाएगी। तो और इसके साथ साथ आपको स्नैक्स भी मिल जाएंगे शाम को, पकोड़े या मोमो वगैरह, और दो टाइम चाय मिलती है। तो हर homestay में फैसिलिटी है, तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको यहाँ पे आ, बुक करा के आने का। मेरे को भी डर था कि मैं जा रहा हूँ, बुकिंग नहीं है मेरा, कहाँ रहूँगा कैसे रहूँगा, पर यहाँ पे इतना अवेलेबल है, इतना इतना कुछ अवेलेबल है, होटल्स वगैरह, रेंट्स होटल वगैरह, homestay वगैरह, तो कोई ज़रूरत नहीं है भाई, सब ठीक चल जाएगा। सो, एक घंटा हो गया मेरे को राइड करते हुए और अभी मैं नीचे उतर ही रहा हूँ और सिर्फ एक घंटों में अभी दस बारह किलोमीटर ही आया हूँ। सो कितना मुश्किल है यहाँ पे ड्राइव करना, और एक्सेलरेट से ज़्यादा आपको ब्रेक और क्लच दबाना पड़ता है। बहुत बहुत ज़्यादा ऐसे कर्वी रोड्स है और कर्वी रोड के साथ साथ वो आपको ढलान भी बहुत ज़्यादा है। सो, अब बात करते हैं kalimpong की। <clears throat> सो गालिंग kalimpong में घूमने के लिए बहुत जगह है, लेकिन आपको सबसे मेन अट्रैक्शन है यहाँ पे हनुमान मंदिर। सबसे पहले वहाँ पे हनुमान मंदिर, जब भी आओ तो हनुमान मंदिर जाओ। डेलो में आप रूम डेलो में आप रूम ले सकते हो। डेलो गार्डन के बगल में ही बहुत सारे homestay अवेलेबल है। हज़ार पंद्रह सौ में आपको रूम अवेलेबल आसानी से हो जाएगी। उसके बाद आप चल जाओ paragliding के लिए, और paragliding कर सकते हो वहाँ तीन हज़ार तीन हज़ार पाँच सौ जैसे चार्जेस है। तो एलविदा के पास चल जाना, जो एकदम डेलो गार्डन गेट के सामने ही है। डेलो गार्डन में डेलो गार्डन घूम सकते हो, पर डेलो गार्डन में उतना कुछ देखने लायक नहीं है। हाँ, हैंग आउट करने के लिए, चिल करने के लिए ठीक है। और उसके बाद आप दो तीन मोनेस्ट्री है जो डेलो गार्डन के आसपास ही है। सो डेलो आप kalimpong में आते हो तो डेलो में रह सकते हो, और ऊपर में डेलो में रहोगे तो रेट्स वगैरह काफ़ी लो है।
बाकी अगर आप कालिंग kalimpong मार्केट में रहते हो तो रेट्स हाई है, थोड़ा ज़्यादा ही है, मेरे को जहाँ ज़्यादा लगा, सो not worth it. और कैक्टस गार्डन वगैरह नीचे आके आ, अब उसको एंजॉय कर सकते हो, गोल्फ को आर्मी गोल्फ कोर्स जा सकते हो। सो ये सब आप अपने लिस्ट में ऐड कर सकते हो। लेकिन गोल्फ आर्मी गोल्फ वो सब आपको कहीं अलाउ नहीं है, मॉर्गन हाउस भी अलाउ नहीं है। और सिर्फ एक मोनेस्ट्री है, जैंग मोनेस्ट्री, सो वो उतना ज़्यादा मेरे को ख़ास नहीं लगा, बट ठीक है। kalimpong एक दिन के लिए पैराग्लाइडिंग के लिए बहुत अच्छा है और मेन टूरिस्ट अट्रैक्शन यहाँ पैराग्लाइडिंग के लिए ही आते हैं। बाकी थोड़ा मोड़ा यहाँ पे मार्केट अच्छा है और रेट्स वगैरह सस्ते हैं यहाँ पे मार्केट में। सो काफ़ी अच्छे अच्छे रोड है देखो, एक तो ऐसे ऑथेंटिक नज़ारे पहाड़ों की और ऊपर से ऐसे रोड, तो चलाने में मज़ा आता है भाई। और सुबह का टाइम है, ठंड भी अच्छा है बोले वाले आज, और ठंड भी हल्का है और मौसम भी अच्छा है। काफ़ी रॉकी गार्डन है, इधर नज़ारे हैं। वो सिक्किम है, वो वो साइड सिक्किम है पूरा, और वो सिक्किम सिटी है। और इधर हम लोग kalimpong में हैं। सो अब जल्दी जल्दी उतरते हैं और यहाँ से सिलीगुड़ी चलते हैं और darjeeling कर्सियोंग एक्सपीरियंस। मैं काफ़ी गलती कर रहा था, मैं उधर से आ रहा था क्योंकि ऐसे कर्वी रोड्स की मेरी आदत नहीं है, लेकिन उधर से आने वाले बहुत सारे टाटा सोमो वगैरह मेरे को टोक रहे थे। जब गलती मेरी ही थी, तो अभी मैं थोड़ा सुधार लिया हूँ और अभी मैं राउंड एंड राउंड उतरने वाला हूँ। Thank you visit again. अच्छा, और एक बात, ये ऐसे आप जब भी टर्निंग में गाड़ी अपनी मोड़ोगे ना तो याद रखना यार, हॉर्न ज़रूर मारना, ताकि इधर पता नहीं चलता है ना पहाड़ों की वजह से कि आगे से क्या आ रहा है। और वो काफ़ी जो यहाँ पे ड्राइवर लोग हैं वो काफ़ी स्पीड से चलाते हैं, चाहे बाइक हो या फिर कार हो। और ये thank you visit again. अभी मैं kalimpong से निकल चुका हूँ और सिलीगुड़ी अभी मेरे को सीधा जाना है यहाँ से। अब रोड काफ़ी बेटर है और यहाँ पे बहुत रैश ड्राइविंग होती है, अब तुम रास्तों में देख ही लोगे क्योंकि रोड बहुत ही स्मूथ है, बहुत ज़्यादा स्मूथ है रोड। और यहाँ पे ड्राइवर वगैरह बहुत ज़्यादा स्पीड में गाड़ी चलाते हैं, तो इस चीज़ में जब इस रोड में आओ तो थोड़ा स्लोली गाड़ी चलाओ और ध्यान से चलाओ भाई।
Donate blood on hospital not on road. अरे रे रे रे, आस्ते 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 आस्ते। So this is Teesta bridge और तीस्ता रिवर, और नज़ारे तो बहुत ही अच्छे हैं। और मैं अभी रुक नहीं सकता क्योंकि जल्दी जल्दी मेरे को जल्दी जल्दी जाना पड़ेगा, और जितनी जल्दी मैं पहुंच जाऊं उतनी अच्छा बात है, उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि धूप काफ़ी होने वाली है भाई। और पहन लिया हूँ मैं ब्लैक। सो रोड तो काफ़ी अच्छी है। अब यहाँ से डायरेक्ट सिलीगुड़ी के लिए चलता हूँ और फिर वहाँ से भागलपुर। मैं आज सोचा हूँ कि भागलपुर में रुकूँगा, क्योंकि मैं जिस रास्तों से आया था उस रास्ते से नहीं जाऊँगा, सिउड़ी होके बाय राय रायगंज, क्योंकि वो रास्ता बहुत ही ज़्यादा ख़राब था। एक सौ सत्तर किलोमीटर आपको रास्ता अच्छा नहीं मिलेगा। और भागलपुर के रास्ते पुनसिया जो है और दुमका, वो रास्ता में मैं ट्रैवल कर चुका हूँ पहले भी, तो वो रास्ता बहुत अच्छा है। और ऐसे भी झारखंड बिहार के रास्ते बहुत अच्छे होते हैं, सो मैं प्रेफर करूँगा उस रास्तों से जाना। थोड़ी सी लॉन्ग पड़ेगी मेरे को, थोड़ी सी, पर वो अच्छी रहेगी क्योंकि लॉन्ग पड़े और कंफर्टेबल जर्नी होना चाहिए बस। और ये तीस्ता रिवर है, और अभी राफी रिवर rafting मेरा हो चुका है यहाँ पे पहली बार। और जिस दादा के पास रिवर rafting किया वो उसका वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ, आप देख सकते होगे हमारे चैनल पे, लिंक मैं डाल दूँगा। और ये इस साइड पहाड़ है, रोड भी बहुत मस्त है और साइड से जा रही है रिवर, तो क्या बात है भाई, क्या नज़ारे हैं भाई। और ये जितनी भी रोड मैं जाऊंगा अभी पचास किलोमीटर नियरली, ऐसे ही तीस्ता रिवर के बगल बगल में से जाऊंगा। और इस तरह के बड़े बड़े पहाड़ है, पहाड़ के बगल से और नदी के बगल से बीच में रास्ते हैं, तो रोड भी काफ़ी अच्छी है। और सुपर ना, सुपर फीलिंग है भाई, सुपर फीलिंग है। मतलब क्या चाहिए भाई, अंत इतनी अच्छी हो रही है। अभी क्लाइमैक्स का टाइम है भाई, अब मतलब ये सीरीज ख़त्म होने वाला है और जाते जाते ऐसे नज़ारे दिखा रहे हैं भगवान। I am really lucky भाई। ये सब फिर अब कितना साल बाद देखूंगा मैं यहाँ, मैं कब आऊँगा फिर कोई ठीक नहीं है। लेकिन क्या सुंदर है भाई, एकदम दिल है, दिल दिल आ गया दिल। और ये मोमेंट है भाई, मोमेंट है, मोमेंट है, मोमेंट है। ऐसे रास्ते भी एक्सपीरियंस करना एक मोमेंट है।
बाइक चलाने का मज़ा ही यहाँ अलग है, कोई लद्दाख से कम नहीं लग रहा है यार ये सब। बहता पानी है साइड में, देख सकते हो यार, इतना नीचे रिवर है, देख लो, वो देखो रिवर है। और सो अभी तीस्ता रिवर के अकॉर्डिंगली मैं जा रहा हूँ। अच्छी है, लेकिन मेरे को नींद आ रहा है क्योंकि रात में मैं ठीक से सोया नहीं हूँ। कहीं भी सुबह निकलना होता है तो मेरे को रात को ठीक से नींद नहीं आता है, और दो चार अलार्म लगा के सोता हूँ मैं, तो बार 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 बजते रहता है, तो उसके वजह से नींद ठीक पूरी हुई नहीं है। अभी मैं सिलीगुड़ी में ही जाके रुकूँगा एक बार, थोड़ी देर ब्रेक लूँगा, खाना खाऊँगा और चाय वाय पीऊँगा, उसके बाद वहाँ से चलेंगे भागलपुर। सो अभी थोड़ा देर रुका हूँ और रुकने के बाद देख लो अभी थोड़ा नज़ारा, इतना अच्छा नज़ारा है। सो क्या औसम है, औसम, मतलब इस तरह के नज़ारों के लिए मरते हैं लोग। और ये पहाड़ है, स्लाइडिंग जोन है, यहाँ से पत्थर गिरते हैं, तो यहाँ पे रुकना ज़्यादा देर का ठीक नहीं है। तो थोड़ा ये देख के मन ललच गया मेरा। अभी रुकता नहीं मैं, मैं सिलीगुड़ी में रुकता, पर ये देख लो अभी क्या व्यू है, पहाड़ों की लाइन लगी हुई है एकदम। और भैया लोग भी है बर्धमान से यहाँ पे राइडर्स ग्रुप में। नहाने का मन कर रहा है। are one five से सैडल बैग लेके, एक तो आपका है एक तो उनका है क्या?
हाँ यार। हम्म।
आ, कौन सा मोबाइल से यूज़ कर रहे हैं आप लोग?
मैं तो ऐसे ही M I K fifty I mobile.
M I. चलिए कोई बात तो नहीं, शुरू करना बहुत बड़ी बात होता है। कोई लोग सोचते हैं कि शुरू करेंगे करेंगे, वो करते नहीं है।
हाँ जो है बोलता कि ये एक्शन कैमरा नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं नहीं है, गोप्रो लेना पड़ेगा, ये वगैरह।
हाँ नहीं नहीं,
अरे शुरू तो करो भाई, धीरे सब हो जाएगा।
कर लो कर लो, किसी भी तरह शुरू कर लो। यार वन फाइव बाइक बहुत अच्छा है।
हम्म बाइक बहुत अच्छा है थोड़ा। और कल कुशन देख रहे थे, कुशन नहीं मिला। फिर कल सिलीगुड़ी में बंद हो।
सेटिंग मेरे को खिला खिलाएगा? दे दे तो दे दे दे। जा रहा हूँ भाई, जा रहा हूँ, काहे इतना हड़बड़ा रहा तू?
और अभी मैं नीचे काफ़ी आ चुका हूँ और यहाँ से thank you visit again का बोर्ड है। यहाँ से DARJEELING अट्ठानवे किलोमीटर जाना नहीं है, सिलीगुड़ी मेरे को बत्तीस किलोमीटर जाना है, न्यू जलपाईगुड़ी पैंतीस किलोमीटर, कर्सियोंग छियासठ, कोलकाता छः सौ छः किलोमीटर। फ़िलहाल अभी तो मेरे को सिलीगुड़ी जाना है, यहाँ से बत्तीस किलोमीटर है। तो letsgo. So Sikkim Kalimpong मेरे को सीधा जाना है और ये एक ब्रिज है। सर सर सिलीगुड़ी, सिलीगुड़ी सीधा खिलाएगा खिलाएगा। और ये जो रोड है Kalimpong via Siliguri beside Teesta river. So इस रोड में ना, ये रोड बहुत अच्छी है, यू नज़ारे तो एकदम, इसके नज़ारे तो एकदम माइंड ब्लोइंग है। पर एक बात की दिक्कत है इस रोड में, आ, जो टूरिस्ट कार वगैरह आते हैं ना, जो टूरिस्ट कार वगैरह आते हैं वो बहुत ज़्यादा स्पीड से आते हैं और रोड बहुत अच्छी है इसलिए वो लोग बहुत स्पीड ड्राइव करते हैं यहाँ पे। तो काफ़ी हद तक मैंने देखा है यहाँ पे बहुत ओवरटेकिंग वगैरह ज़्यादा होती है, तो यहाँ पे थोड़ा बच के ड्राइव करो अगर इस रोड में आते हो तो। और बी अलर्ट, हमेशा अलर्ट रहना की कोशिश करना। बाकी ये बहुत अच्छा रास्ता है और देख ही सकते हो रास्ते के नज़ारे, रास्ते के कर्वीनेस, टेढ़े मेढ़े एकदम बहुत ही बहुत ही सुपर्ब है, बहुत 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 अच्छा है। और क्या बोलूँ मैं, इससे ज़्यादा ही क्या बोलूँ। अब कोई राइडर लोग ऐसे रास्ते खोजते हैं कि इस रास्तों में जाऊँ, स्नेक स्नेक रोड बोलते हैं इन्हें। इधर मुड़ जाएगा और मैं राइट की तरफ निकल जाऊंगा। अब अलविदा लेने के वक्त आ गया तीस्ता रिवर से और ऐसे नज़ारों से मैं ऑलमोस्ट पूरा नीचे आ चुका हूँ। और अभी यहाँ से सिलीगुड़ी बीस बाईस किलोमीटर है, तो चलो जल्दी जल्दी। अभी मैं टोटली सरफेस पे आ चुका हूँ, पहाड़ों का कारवा ख़त्म हो चुका है और बैक टू नॉर्मल, वही हीट वही वेदर, थोड़ी गर्मी है। और thank you visit again Darjeeling tourism. So सब कुछ ख़त्म, शांत सा लग रहा है और बहुत कुछ मिस कर रहा हूँ, अब मिस किया हूँ और जर्नी को जिया हूँ और बहुत सारे एक्सपीरियंस, बहुत सारे मेमोरीज, यादें मैं ले जा रहा हूँ अपने साथ। और बहुत लोगों से मिला हूँ, जिनसे जिनसे मिला हूँ रास्तों में, सफ़र में बहुत अच्छे दोस्त बने हैं, अच्छे लोगों से मिला हूँ, अच्छे जानकारी मिले हैं मुझे। तो काफ़ी OVERALL EXPERIENCE बहुत अच्छा रहा।
मतलब बहुत कुछ सिखाती है रास्ते आपको और बहुत कुछ देती भी है। तो अभी मैं जैसे जैसे जा रहा हूँ मेरे को वो मेमोरीज फ्लैशबैक में चल रही है सब कुछ। सपना था एक पहाड़ों में पहली बार बाइक चलाने का, वो भी पूरा हुआ। सबसे पहला मैं अपने सपनों में देखा करता था कि मैं कभी बाइक चला रहा हूँ darjeeling में, अब मैं darjeeling में हूँ और वो मोमेंट मैंने लिव कर लिया रियल सच्चाई में, सच में। तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। Darjeeling, Lamahatta, Tinchuley, Kalimpong, river rafting, paragliding, सब कुछ कर लिया। जितना एक्टिविटीज़ था मैं सब कुछ कर लिया। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा। और अब देखते हैं और फिर कहाँ हमको ले जाती है हमारी किस्मत और आप। आ, सो ये जो रोड है ना kalimpong से आपको सिलीगुड़ी जाने का, ये रोड इतना औसम है, इतना औसम है मैं क्या बोलूँ। इतने अच्छे से नज़ारे हैं यहाँ पे। और ये अभी मैं प्लेन में आ चुका हूँ, पर ये बहुत अच्छा रोड है। और अभी यहाँ से तीन सौ किलोमीटर मुझे एग्जैक्टली जाना पड़ेगा और गूगल बता रहा है सात घंटे, लेकिन हमें लगेंगे नौ घंटे, क्योंकि मैं रोक रख के जाऊँगा थोड़ा और नज़ारों का मज़ा लेते हुए जाऊँगा। और ये मेरे बगल में चाय बगान है और कितना खूबसूरत लग रहा है देखो, एक लेवल में है सारा, तो बहुत ही सुंदर है। कुछ ना ज़्यादा ऊपर है ना ज़्यादा नीचे है, एकदम फील्ड की तरह एकदम एक साथ लग रहा है चाय बगान। और मैं सिलीगुड़ी छोड़ चुका हूँ अभी, और यहाँ से पूर्णिया एक सौ सेवेंटी किलोमीटर है। और भागलपुर देखता हूँ आज भागलपुर में अगर रुक सकता हूँ। बहुत ज़्यादा गर्मी है और मैं काला पहना हुआ अभी तक, बहुत ज़्यादा गर्मी है। अभी सुबह से गर्मी बर्दाश्त नहीं होता। और यही है, चलते चलते ज़्यादा गर्मी नहीं लगता है, रुका रहूँगा कहीं तो ज़्यादा गर्मी लगेगा। अब मेरे को पेट्रोल भराना है कहीं पर। और रास्तों में देख लिया मैंने अनारस, और अनारस खा रहा हूँ मैं। अनारस बोलते हैं ना इसको,
पाइनएप्पल।
पाइनएप्पल। और जूस कितना लेते हैं बाबा? पच्चीस। और ये वाला पूरा टोटल पच्चीस रुपया। तो मेरे को ये बहुत पसंद है।
टोटल चालीस टका दे देना, एक गिलास जूस और एक फल।
नहीं दीजिए दीजिए, आप बनाइए, अच्छा होना चाहिए।
अच्छा नहीं होगा पैसा मत देगा, इसे चला जाएगा खा के।
अच्छा ठीक है ठीक है। सो रुका हुआ हूँ, देख सकते हो आप बहुत सारे अनारस वगैरह जूस वूस सब गाड़ते हैं इस रोड में। और मेरे को भूख लगा है ब्रेकफास्ट के लिए, ज़्यादा नहीं दीजिएगा, राइड करना लंबा।
और काफ़ी मीठा है और मीठा है और काफ़ी कम दाम है इधर। हमारे घर तरफ बहुत ज़्यादा महंगा मिलता है। तो ये टोटल मैंने पंद्रह रुपये में लिया। हमारे घर तरफ ये सब साठ सत्तर रुपये में मिलता है। तो ये ऑफ सीज़न में भी अनारस मिल रहा है और बहुत मीठा था, तो मेरा फेवरेट है ये, तो खा लिया मैं। ऐसे सीज़न में भी ये सब दस रुपये बिकता है पूरा। हमारे घर तरफ एक एक साठ सत्तर अस्सी सौ के रुपये में मिलते हैं, सौ के दामों में मिलते हैं। ठीक है अंकल आ रहे। सो और दबा के ब्रेकफास्ट कर लिया, पूरा का पूरा ही खा लिया एक। हाँ देखो काफ़ी बहुत ज़्यादा ही दुकान है और बहुत बड़े आज पैसेंजर वो लोग रुक के भी खा रहे हैं यहाँ पे। जूस भी मिलता है और अनारस भी मिलता है। सो बाई ट्रिप जहाँ मन तहाँ रोक दो, बस में आपको ये सफ़र और ये फैसिलिटी नहीं मिलेगी। कहीं भी क्या कुछ खा लो एकदम रोक के। और अभी यहाँ से भागलपुर मेरे को चलना है, टू ट्वेंटी किलोमीटर है। अभी बारह बज रहे हैं और कड़ाके की धूप है और काफ़ी लू आ रही है। तो ब्लैक पहना ऊपर से और ज़्यादा गर्मी लग रहा है, लेकिन अच्छी बात है कि चलते में ज़्यादा गर्मी नहीं लगता है। और यहाँ से और तीन घंटा मेरे को लगेगा, तो जल्दी अगर हो सके तो जाऊँगा और गंगा जी में डुबकी मारूंगा। तो और बिहार की रोड, मतलब झारखंड और बिहार, ये कौन बोलेगा बिहार अंडररेटेड है यार। जो बोलता है वो पुराना ज़माना का इंसान है, वो पुराना ख्यालात का है। रोड एक नंबर, एक रोड में एक भी ऐसा कुछ फेंका हुआ भी नहीं है, पूरा साफ सुथरा और बहुत ही अच्छा मेंटेन किया हुआ रोड है। जिस रोड से मैं आया उधर मालदा तरफ से, वो रोड पूरा ही बिगड़ा हुआ है उधर सिउड़ी का उधर, उसके मुकाबले ये रोड सुपर्ब है। और मैं यूनिफॉर्म स्पीड मेंटेन करके सिक्सटी सेवेंटी चला रहा हूँ और एक ज़रा भी मेरे को परेशानी नहीं हो रही है। अभी टाइम हो रहा है भाई अढ़ाई बज रहा है और राइड ज़्यादा कर नहीं पा रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा लू चल रहा है और धूप तो बहुत कड़ा है आज। अभी टेम्परेचर देखा फोर्टी टू दिखा रहा है, तो बहुत अढ़ाई बजे के लू में इतनी इतनी गर्मी में भी ट्रैवल करना पड़ रहा है क्योंकि घर जल्दी पहुंचना है। और अभी अगर जल्दी से नहीं जो पहुंचूंगा भागलपुर तो फिर कल जल्दी नहीं पहुंच पाऊंगा घर।
आज मेरे को सैटरडे, आज सैटरडे था, पिछले सैटरडे को मैं निकला था एक एक सप्ताह पहले ही, और आज एक सप्ताह का मेरा टूर था, पर शायद एक दिन एक्सटेंड हो जाएगा, लेकिन कल दोपहर तक मैं पहुंच जाऊंगा घर, दस बारह बजे तक पहुंच जाऊंगा। और अभी काफ़ी धूप, काफ़ी कड़ी धूप है और जो हवा चल रही है वो बहुत ही ज़्यादा गर्म है। तो बीच में रुका हुआ था एक घंटा के लिए, एक डेढ़ घंटा रुका हुआ था, गाड़ी बहुत ही ज़्यादा हीट हो गई थी और गाड़ी को रेस्ट देना ज़रूरी है। तो अभी निकल चुके हैं हम अपने रास्तों में हूँ और डेस्टिनेशन अभी यहाँ पे ऐसे एक सौ चालीस किलोमीटर मेरे को और कवर करना है, तो तीन घंटे लगेंगे अभी। भाई जिस तरह की जिस तरह की धूप मैं अभी झेल रहा हूँ और गर्मी झेल रहा हूँ ना, वो अलग ही लेवल का है। मतलब इससे ज़्यादा मतलब हो नहीं सकता कुछ एक्सट्रीम मेरे लिए। अभी लू चल रहा है और ढाई तीन बज रहे हैं और मैं सोचा कि तीन साढ़े तीन चार बजे निकलूँगा जहाँ मैं रेस्ट कर रहा था, तो लेकिन नहीं, मेरे को निकलना है क्योंकि मैं कितना ही आलसीपना करूँगा भाई। अब ये सब भी कभी कभी ना कभी झेलना ही पड़ेगा कहीं ना कहीं। और ऐसे रास्ते में अभी ग्रिपिंग करना बहुत मुश्किल हो रही है क्योंकि रास्ता अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो इस रास्ते में स्पीड चलाना भी उतना ठीक नहीं है, चक्का फंस रहा है सब में, आँख वाँख मेरे सब जल रही है अभी एकदम पूरा। बहुत ज़्यादा लू है, बहुत ज़्यादा लू है आज, बयालीस तैंतालीस डिग्री आज समझ सकते हो यार, बहुत ही ज़्यादा। सो अभी आने वाला है पूर्णिया और पूर्णिया में मैं रोकूंगा नियरली हाफ एन आवर, क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी है कि बाइक की हालत ख़राब हो सकती है और बाइक बार बार ओवर हीट हो जा रही है। तो इससे पहले इंजन सीज हो जाए भाई, उसे थोड़ा रेस्ट दे के चलाना पड़ेगा, क्योंकि किसी भी चीज़ की एक लिमिट होती है भाई। और ये मेरा आज का चौथा टोल प्लाजा है, पूरा माथा मेरा दर्द होने लगा है। जल्दी से मैं एक बार भागलपुर पहुंच जाऊं किसी भी तरह, और भागलपुर पहुंच के मैं पूरा भी जम के नहाऊंगा पहले। तो ये बिहार है, यहाँ पे कोई किसी को फॉलो नहीं करता, जो भी जिधर से गाड़ी रुका देगा आंटी जी ऐसे हाथ दे के सीधा चली जाएगी, वो इधर उधर दाएं बाएं कुछ नहीं देखेगी।
और कोई गाड़ी वाला इंडिकेटर नहीं देगा, सीधा टर्न कर देगा। तो यार इस रास्तों में बिहार में अच्छे से गाड़ी चलाओ, और तुम्हारी गलती नहीं भी है, उधर की गलती है तो बोलेगा गलती हो गया भैया माफ़ कीजिए। चलो साला इतना ज़्यादा गर्मी है, इतना गर्मी है ना, स्किन देखो, स्किन टैन हो गया है, ये देखो क्या हालत हो गया स्किन का गर्मी में bikeride. अरे एम्बुलेंस के तो जाने दो, सब मेरे को जाना है, जल्दी जाना है, जल्दी जाना है, एम्बुलेंस को जाने दो रे, बिहार है तो क्या हुआ। देख ओह, ट्रैफिक पुलिस रहता नहीं है क्या यहाँ पे? इधर ट्रैफिक पुलिस की छुट्टी है क्या? तो अगर कभी आना चाहो तो इस रास्ते से आ सकते हो, ये रास्ता बहुत ही बे, बे, बेटर है और ज़्यादा ट्रैफिक ट्रक्स इसमें है नहीं, तो खाली खाली रास्ता ये है पूरा। और सीढ़ी वाले रास्ते में बहुत ज़्यादा ट्रकिंग चलती है, बहुत ज़्यादा, बहुत रैश ड्राइव होता है। और क्या बताऊं मैं, इस रास्ते में मतलब फर्स्ट एक गियर पे ही गाड़ी चल रही है बस। सो ये भागलपुर का रास्ता है और darjeeling से जान जब जाओगे तो दो रास्ते आते हैं, तो ये रास्ता बहुत ही अच्छा है, ये रास्ता वगैरह होगे तो चूज़ कर सकते हो। इस रास्ते में सब ठीक है, पर ये ऐसे जो बम्पर है ना, ये ए, एक देखो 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 ये जो कूद रही है ना, ये काफ़ी रेगुलर बेसिस में दिए हुए हैं। और कोई राइडर अगर स्पीड से राइड करता है तो वो अगर इसे बम्पर को देखे ना और चढ़ा दे तो वो डिसबैलेंस हो जाएगा। तो यहाँ से भागलपुर बयालीस किलोमीटर है और मैं पाँच बजे तक, साढ़े पाँच बजे तक पहुँच जाऊँगा। सन की लाइट एकदम सामने से लग रही है आंखों में, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है राइड करने में। सस्ता हेलमेट है मेरा और गॉगल्स वॉगल्स पहन इसमें ढुकता नहीं है यार। बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम हो गया आज, आज बहुत ज़्यादा हो गया। आज तैंतालीस किलो तैंतालीस डिग्री सेल्सियस में के टेम्परेचर में मैं बाइक चला रहा हूँ और अभी भी मेरे को तीस पैंतीस किलोमीटर जाना है। अरे भोसड़ी का जल्दी है तेरे को? हाँ कुछ नहीं है, ब्रेक मारिए रहे थे, अंधा है क्या? टोटो के लिया। सो, एक सप्ताह पहले ठीक इसी दिन इसी टाइम पे मैं कड़ाके के ठंड झेल रहा था और मेरे हाथ पैर काम नहीं कर रहे थे ठंड से, मैं ये मोड़ नहीं पा रहा था। और आज शनिवार है, ठीक इसी समय आज मैं कड़ाके की धूप झेल रहा हूँ और बहुत ज़्यादा लू भी झेल रहा हूँ, तो हाथ पैर आज भी ठीक से काम नहीं कर रहे हैं। ये बस वक्त वक्त की बात है, कभी आप ठंड झेलोगे, कभी गर्मी, कभी छाँव, कभी धूप, एंड this is life. और मैं अभी पहुंच चुका हूं भागलपुर, और ये भागलपुर का ब्रिज है और ये गंगा है। हर हर गंगे, जय गंगा मैया। तो काफ़ी साल बाद आ रहा हूँ मैं यहाँ पे, बचपन में आया था एक बार। और अभी यहाँ पे देखता हूँ कहीं नहाने का होगा तो मैं नहाऊँगा यार, बहुत ज़्यादा धूप है, बहुत ज़्यादा गर्मी फेस किया आज। और फरक्का से आते वक्त मैं नहा नहीं पाया था क्योंकि पानी बहुत ही नीचे था और बाइक बहुत दूर खड़ा करना पड़ा था और बाइक में सामान सारा लोड है, तो वो हो नहीं पाया। देखो यहाँ पे अगर चांस मिलता है तो यहाँ नहा लेता हूँ। बाकी वो भागलपुर सिटी है, मेरे को वहाँ भी जाना है, कहीं रूम लेके सीधा सो जाऊँगा, सुबह उठूँगा फिर पाँच बजे राइड करूँगा। तैंतालीस डिग्री टेम्परेचर में राइड करना बच्चों का खेल नहीं है ना, बाएं हाथ का खेल है, ठीक है। बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम है। काला हो गया हूँ बे, टैन पड़ गया एकदम। सो, अभी छः बीस हो रहा है शाम को, और सुबह छः बजे से मैं ड्राइव कर रहा हूँ, बारह घंटा लगातार। बीच में एक डेढ़ घंटा मैं बस ब्रेक लिया था और हालत बहुत ख़राब है, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम हो चुका है आज भी। एक तो ऊपर से धूप भी ज़्यादा थी यार, और लू तो मतलब मत पूछो। और यहाँ पे अभी भागलपुर में रहना था मेरे को, लेकिन वहाँ पे कहीं रूम नहीं मिला मेरे को। अब देखते हैं यार, जगदीशपुर आने वाला आगे। इंजन काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया है मेरे को, मैं फील कर सकता हूँ पैरों में, और अभी रुकना ही पड़ेगा कहीं पर। So so that is Mandar Hills, और पिछले साल मैं यहाँ पे आ चुका हूँ, तो वो वाला ब्लॉग भी है मेरे चैनल में पूरा मंदार हिल्स का। बहुत अच्छी जगह है वो, रूफटॉप में एक मंदिर है और काफ़ी अच्छा व्यू मिलता है उधर से।
फ़िलहाल अभी मेरे को जल्दी से जल्दी घर पहुंचना है। और सुबह सुबह एक कल रात को मैं होटल में रुक गया था तो काफ़ी थक गया था, तो होटल में रुका हुआ था। अभी सुबह यहाँ से पहुँचना है। सो ये बिहार हो रहा है ख़त्म और अभी हम झारखंड में प्रवेश करने वाले हैं। और यहाँ से मेरे को अरे देख के नहीं घुरा सकता है, खाया पिया कुछ नहीं, गिलास थोड़ा बारह ना। इस रास्ते में मैंने पहली बार इतना जाम देखा है, पता नहीं किस चीज़ का जाम है। काफ़ी लंबा भारी भरकम जाम लगा हुआ भाई। इससे तो कोई एक्सीडेंट वैक्सीडेंट भी नहीं हुआ है, तब भी जाम लगा दिया साला लोग ने। बहुत ज़्यादा जाम है, इस पहली बार लाइफ में मैंने ऐसा जाम देखा इस रोड में। तुम ईंटा रख दोगे तो क्या मैं नहीं जा पाऊँगा भाई। सो, दुमका मैं क्रॉस कर चुका हूँ और अभी यहाँ से मेरा घर और एक सौ किलोमीटर है और दो घंटा लगेगा मेरे को यहाँ से जाने में। सो, पहुँच चुका हूँ मैं अपने घर और यहाँ से मेरा घर और पंद्रह बीस मिनट लगेगा। तो total twelve hundred seventy eighty kilometre में राइड कर चुका हूँ और काफ़ी बेहतर बेहतरीन एक्सपीरियंस था मेरा इस जर्नी में। बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत कुछ मेमोरीज़ बनी है, बहुत लोगों से परिचय हुआ, कुछ लोग दोस्त बने हैं। और मैं कभी वापस जाऊंगा सिक्किम वगैरह तो अगर उधर से रिटर्न आऊँगा तो ज़रूर उन लोगों से मिलूँगा। जितना भी मैंने व्लॉग बनाया, वीडियो बनाया उन लोगों के लिए, उन लोगों के बिज़नेस के लिए, तो मैं वही चाहता हूँ कि हिट हो वो लोग, उन लोग भी बिज़नेस उन लोगों को भी बिज़नेस मिले मेरी वजह से। और ये यार ये सब कितना बम्पर दे दिया यार। और ये आसनसोल चला जाता है और ये जमुड़िया चला जाता है। तो ये रास्ता यहाँ पे हमको लेफ़्ट ले लेना है, जमुड़िया के तरफ से जाना मेरे को आसनसोल की तरफ से बहुत लॉन्ग कट पड़ेगा। और ये जमुड़िया का रास्ता है। सो मैं अपने इलाके में तो ढुक चुका हूँ अभी और ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और धूप भी बहुत है, बहुत ज़्यादा धूप है, बार बार पानी, बहुत ज़्यादा प्यास लग रहा है, डिहाइड्रेशन हो गया है। तो अब जल्दी घर जाके थोड़ा आराम करूँगा, नहाऊँगा, बहुत रेस्ट लूँगा अभी, क्योंकि कल से जो बैंड बजी हुई है मेरी, कल फोर्टीन चौदह से सोलह घंटा में गाड़ी चलाया हो रहा है और इंजन इतना हीट हो गया कि मैं अपने पैरों पे वो इंजन का हीटनेस फील कर पा रहा हूँ। तो पहुँच चुका हूँ मैं घर और यहाँ से सिर्फ पाँच मिनट का रास्ता है। और अगर पूरा सीरीज़ अच्छा लगा हो तो यार ज़रूर लाइक कमेंट करें, शेयर करें, और कुछ भी इन्फॉर्मेशन में से छूट गया हो तो कमेंट करो। मैं अगर वापस कभी जाऊंगा darjeeling तो उसे कवर करूंगा ज़रूर। और अब अलविदा लेने का टाइम आ गया भाई, फिर मिलते हैं किसी और जर्नी में, तब तक के लिए भाई शुक्रिया।